हरर महादेव दर्शकों जै महाकाल आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने घर में कौन सा संख रखें किसकी पूजा करें जिससे मालक्षमी हमेशा आपसे प्रसन नहीं आपके कारोबार में आपके वैपार में घर में खुप जादा तरक्की हो बैसे तो संख का बहुत जादा महत्व है हमारे हिंदू धर्म में जिस तरीके से कार्तिक महा चला है कार्तिक महा में जैसे विश्णु जी की और लक्षमी जी की पूजा की जाती है बैसे ही संख की भी पूजा की जाती है संख की जो पूजा की जाती है संक के जो पूझा की जाए संक का बजाना बहुत ज़्यादा मंगलकारी माना जाता है क्योंकि सभी देवी देबता संक से प्रसंद हो जाते हैं खासतर दोर से विश्णु भगवान अगर आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं मतलब पैसों की बहुत ज़्यादा कमी है आपके यहां आप बहुत कोसिस कर रहे हैं लेकिन कुछ भी आपका सही से नहीं हो पा रहा आप बैपार सुरू कर रहे हैं या कोई जौब कर रहे हैं लेकि फिर भी आप क्या पैसों की कमी है, आपके कोई काम नहीं बन पा रहे हैं, तो आप लक्ष्मी जी की क्रपा पाने के लिए घर में दच्छना बरती संख रखें, कौन सा संख रखें, दच्छना बरती आप संख रखें, उसे बिधी विधान के साथ इस्थापित करें, नियमित उसकी पूजा करें, और डेली उसे सुभा साम उसे आप जरूर बज़ाएं, इससे कहते हैं कि मालक्ष्मी बहुत ज़्यादा प्रसंद होती है, क्योंकि जो संख होता है, इसमें भी वास होता है मालक्ष्मी का, क्योंकि जो मालक्ष्मी है, मालक्ष्मी और संख है नो, जो दोनों भाई बहन माने जाते हैं, क्योंकि ये दोनों समद्र से इनकी उत्पत्ती होई है, कोई भी आप कोई नया काम करें तो संख बजाकरी करें तो इसलिए आप अपने घर में संख जरूर बजाए और दच्छना वरती संख रखें अगर कोई उपरी बादा है भूत प्रेत का कुछ ऐसा है जिससे घर में आपके कोई दरित्ता आ गई है कोई भी बज़े हो दरित्ता आने की आपको ऐसा लग रहा है घर में कुछ हमारे किसी नजर लग गई है तब भी आप इसी संख को बजाएं और विधी विधान से सुवा साम की पूजा करें और फिर इसे बजाएं आपके सांस की कोई प्रॉबलम है आपके फेपड़े कमजोर है कोई भी आपको बीमारियां बहुत लगी रहती है तो संख बजाने से सब कुछ आपका जो भी परिसानी होगी जो भी आपकी बीमारियां होती हो सब समाप्त हो जाती है घर से जो भी नकारात्म कूर्जा होती है वो सारी नि– जाती है सकालातिम्हेर पूर्जा प्रवेश कर जाती है इसलिए आप संख का बहुत जादा हमारे जीवन में महत्व है इसलिए और दिछ Teach रहावटी Say संख अपने घर में जरूर रखें और कार्तिक महा में तो इसे इस तो पर आप संख की जरूर पूजा करें मा लक्ष्मी और विश्मु जी के साथ साथ और डेली सुवह साम इसे पूजा करने से पहले आप इसे जरूर बजाएं अगर वीडियो अच्छी लगिए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में हरर महादेव जरूर लिखें हरर महादेव जय महाकाल